राम राम, मैं panditskmishra। हम पिछले कुछ वीडियो से सोमवार से लेकर के शनिवार तक पैदा हुए व्यक्तियों के व्यक्तित्व और उनके चरित्र के बारे में काफ़ी चर्चा किए हैं और आज हम चर्चा करेंगे रविवार को पैदा हुए स्त्री जातक और पुरुष जातकों के चरित्र और उनके व्यक्तित्व के बारे में। स्त्री जातक और पुरुष जातक दोनों ध्यान से देखें, वीडियो को बिना स्किप किए हुए। हम सीधे अपने मूल विषय पर चलते हैं। जो स्त्री या पुरुष रविवार को पैदा होते हैं उनका रंग साफ, लंबा, ऊंचा कद, सिर गोल व छोटा व स्वस्थ शरीर होता है। ये बहुत साहसी, निडर, दानवीर, धर्म कर्म में रुचि रखते हैं। ये सत्य बोलने वाले, माता पिता की आज्ञा मानने वाले, देश के सेवक तथा बहुत ही भाग्यवान होते हैं। ये बहुत दयालु, भाग्यशाली, हंसमुख स्वभाव वाले, बहुत धार्मिक व एक दूसरे के सुख दुख में काम आते हैं। किसी कार्य को करने की इनमें अद्भुत क्षमता होती है। ये कोई भी गमगीन माहौल हो, अपने हंसमुख स्वभाव से सबको हंसा देते हैं। इनका समाज में बहुत मान सम्मान होता है। यश प्राप्ति की आकांक्षा इनमें बहुत होती है, पर स्वार्थ पूर्ति में ये कभी कमी नहीं आने देते हैं। ये सद्गुणी व उत्तम चरित्र के धनी व्यक्ति होते हैं। आशा है आप लोग समझ गए होंगे। मैंने भली भांति यहाँ समझाने का प्रयास किया है। फिर भी अगर आपके मन में कोई जिज्ञासा हो, कोई प्रश्न हो, कोई जानने की इच्छा हो, या अपनी कुंडली हमसे दिखलवाना चाहते हैं, या कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं, या ऐसे लड़के लड़कियां जिनके विवाह में कोई बाधा आ रही हो, या मन चाहे शादी नहीं हो पा रही हो, या विवाह होते होते प्रायः कट जाता है, तो उनको भी निराश होने की आवश्यकता नहीं है। और यदि आप विवाहित हैं, आपके दाम्पत्य जीवन में कोई कड़वाहट, कोई क्लेश, अनबन या किसी प्रकार का कोई भी समस्या हो तो बिल्कुल निराश न हो। यदि आपके जीवन में कोई आर्थिक समस्या, कोई मानसिक समस्या या कोई शारीरिक समस्या जिससे आप पीड़ित हैं, परेशान हैं, जिसका समाधान नहीं करवा पा रहे हैं, या समाधान करवाते करवाते थक गए हैं, या समाधान करवाते करवाते थक गए हैं, तो भी निराश होने की आवश्यकता नहीं है। हमारे भारतीय विद्याओं में, भारतीय साधनाओं में इतनी क्षमता है, इतनी दिव्यता है, इतनी भव्यता है कि वह विश्व की समस्त समस्याओं का समाधान पल भर में, क्षण भर में समाधान कर सकती है। और हमारे माध्यम से आप अपने घर बैठे अपने सभी प्रकार के ला इलाज समस्याओं का समाधान करवा सकते हैं। और यदि आप अपने घर बैठे सम्मोहन साधना, आत्मसम्मोहन साधना, दिव्य वशीकरण साधना, चित्र वशीकरण साधना, कामधेनु साधना, दिव्य ऊर्जा साधना, आभा मंडल दर्शन साधना, टेलीपैथी त्राटक व अन्य विद्याएं व अन्य साधनाएं सीखना चाहते हैं तो भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।